नमस्कार, आप सभी का मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं SSG GURUKUL के इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। साथियों, UPSSSC अपने थोड़े से एक्टिव मोड में आ गया है। जैसा कि आपने देखा कि स्टेनो स्टेनोग्राफर का जो कट ऑफ है वो भी उसने जारी कर दिया। फटाफट से सारे वो मुख्य परीक्षा के कट ऑफ जारी कर रहा है। तो आज जो नया नोटिफिकेशन जारी किया गया है UPSSSC के द्वारा वो है फॉरेस्ट गार्ड का। जी हां, 709 पदों पर जो फॉरेस्ट गार्ड की वैकेंसी निकाली गई थी PET 2022 के माध्यम से, उसका कट ऑफ जारी कर दिया गया है। आज से ठीक चार महीने पहले, है ना, लगभग मई की बात है, चौदह मई के आसपास। तो चौदह मई 2024 को, है ना, क्या जारी किया गया था इसका syllabus. तो क्या किया गया, फॉरेस्ट गार्ड का syllabus जारी कर दिया गया और syllabus जारी करने के बाद उसने PET का कट ऑफ जारी नहीं किया था। तो याद रखिए, वैसे ही है ना मंडी परिषद के बारे में है। तो मंडी परिषद जो सचिव आप लोग बार बार कह रहे हैं ना, सर बैच ले आइए, बैच ले आइए, तो मैं चाहता हूं पहले PET का कट ऑफ आ जाने दीजिए, क्योंकि अभी आप जानते हो PET का कट ऑफ आएगा। कट ऑफ आने के बाद कम से कम आठ नौ महीने या एक वर्ष का समय आपको मिलेगा, है ना, परीक्षा वो तब वो करा पाएगा। ये बात तो आप जानते हो, है ना। कछुआ भी हैरान है, है ना, UPSSSC को देखकर, तो हम लोग तो इंसान हैं। तो चलिए, है ना, स्टार्ट करते हैं। तो वन्य जीव रक्षक या वन रक्षक का जो कट ऑफ निकाला गया है, है ना, लगभग बयालीस गुना विद्यार्थी बुलाए गए हैं। स्टेनोग्राफर में लगभग तैंतीस गुना विद्यार्थी बुलाए गए थे, है ना, तैंतीस गुना, ठीक है। तो इसमें बयालीस गुना बुलाया गया है। तो इससे हम लोग लेखपाल की उम्मीद ये कर सकते हैं कि लेखपाल में भी अच्छा खासा लोगों को बुलाया जाने की संभावना है, लगभग पैंतालीस गुना। अभी तक जो मैक्सिमम बुलाया है वो पैंतालीस गुना के आसपास बुलाया है, पैंतालीस गुना, अड़तालीस गुना, है ना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं यहां पर। तो आप देखेंगे आज है सात अक्टूबर 2024, ठीक पंद्रह बीस मिनट पहले ये जारी किया गया है। मैं रेलवे की क्लास स्टार्ट करने जा रहा था, तो मैं सोचा चलिए भाई पहले इसको बता दिया जाए। तो लिखा हुआ है छह सौ तिरानवे प्लस सोलह पद, है ना। तो छह सौ तिरानवे पद किसके हैं, वन रक्षक के हैं, और जो सोलह पद है वो वन्य जीव रक्षक के हैं, ठीक है ना। तो यहां पे लिखा हुआ है कि सात सौ नौ पदों के सापेक्ष पंद्रह गुना विद्यार्थी बुलाए जाने थे, लेकिन हमने बुलाए हैं लगभग बयालीस गुना, उनतीस हजार दो सौ सत्रह विद्यार्थियों को UPSSSC ने बुलाया है, ठीक है ना। फिर इसके बाद अगर हम लोग थोड़ा सा नीचे आए तो अगर हम लोग PET की कट ऑफ, आप कितने लोग इसमें पास हो गए हैं वो जरूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे कि सर मैं पास हो गया हूं, है ना। अब देखिएगा, ये जब ये syllabus आया था, syllabus आने के बाद ही बच्चे बिल्कुल, है ना, बिल्कुल लगातार इंक्वायरी पे इंक्वायरी कि हमें बैच लेना है, आप लोग बैच नहीं ला रहे हैं, हम फिर कहीं और से ले लेंगे। अब तो मंडी परिषद सचिव वाले विद्यार्थी तो धमकी देने लगे हैं, नहीं लोग नहीं लाओगे तो हम कहीं और से ले लेंगे, फिर हमसे मत कहना ये है वो है। अरे भाई मेरे, PET का कट ऑफ आ जाने दीजिए। इस समय PET का जो कट ऑफ है वो अनएक्सपेक्टेड है, पता ही नहीं चल पा रहा है, कुछ बता ही नहीं रहा कोई, पट्ट से आ जा रहा है, बिल्कुल सन्नाटे में काम चल रहा है। क्योंकि UPSSSC में ये खबर पहुंच चुकी है, तो UPSSSC वालों ने अपने जितने भी कर्मचारी हैं उनको लाइन में लिया है गियर में कि यहां की बातें बाहर कैसे पहुंच रही हैं, है ना। तो अब बिल्कुल कटाफ वटाफ पे सन्नाटा बैठा हुआ है, तो इसलिए अब पहले कट ऑफ आ जाने दीजिए, आप पास हो जाएंगे तब हम लोग बैच अनाउंस करेंगे। लेकिन आप लोगों ने जबरदस्ती फॉरेस्ट गार्ड का हमारे साथ, है ना, 22 मई को यह बैच जारी करा दिया था कि 22 मई को आप कट ऑफ आया था 14 मई को, है ना, और हमने कहा चलो ठीक है, तो आपके कहने पर 22 मई को हमने ये जारी कर दिया था। अब लोग इसमें जुड़े 200-300, जब 200-300 लोग जुड़े और जब हमने उनको पढ़ाना शुरू किया तो उसमें बहुत सारे विद्यार्थी कहते हैं कहते हैं सर हमारे चौसठ नंबर हैं, हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, ये है वो है। तो हमने कहा था आप लोगों से भाई बैच वही व्यक्ति खरीदना जिसके पैंसठ नंबर से ऊपर है। तो हमारे पास जितने भी दो तीन सौ विद्यार्थी जुड़े थे वो पैंसठ नंबर के ऊपर जुड़े थे। फिर मैंने इस बैच को पॉज कर दिया। पॉज करने के बाद हमने कहा भाई जब PET की cut-off आ जाएगी तभी हम इसको स्टार्ट करेंगे। तो इसमें एक जो सब्जेक्ट है वो जीव विज्ञान है, मैं उनको लगातार तब से जीव विज्ञान लगातार पढ़ा रहा हूं और फॉरेस्ट्री की दो तीन CLASSES मैंने ली हैं। अब आज अब आज cut-off यहां पर जारी किया गया है। अब अंधाधुंध इसकी कल से CLASSES प्रारंभ करते हैं। कल से CLASSES प्रारंभ करें कि परसों से करें, आप बता दीजिएगा। आज है सात अक्टूबर, आज मंडे है, है ना, और आज से ही मतलब आज आया है, तो मैं आपको तीन दिन का समय देता हूं। अब जो विद्यार्थी पास हुए हैं वो तीन दिन में इस बैच में इनरोल हो जाएंगे और फिर इसके बाद तीन दिन के बाद हम लोग इसको बढ़ा लेंगे। नौ सौ निन्यानवे रुपए का बैच है सर आपने लिया है, नहीं परेशान मत होइए, है ना। अभी आप अगर इसको आ, चौदह अक्टूबर तक लेते हैं, सात दिन का मैं आपको समय दूंगा। अगर आप इसको चौदह अक्टूबर के पहले पहले लेते हैं तो ये बैच उन्नीस सौ निन्यानवे का नहीं, नौ सौ निन्यानवे का नहीं, मात्र चार सौ निन्यानवे रुपए का मिल जाएगा। लेकिन चौदह अक्टूबर के बाद हमसे मत कहिएगा। और फॉरेस्ट गार्ड के जितने विद्यार्थी सिलेक्ट हुए हैं हमारे यहां से, है ना, अब उनकी हम फोटो लगाना शुरू करते हैं भैया फटाफट से, है ना, क्योंकि भाई फोटो नहीं लगाएंगे तो फिर आप लोग कहोगे कि कौन सिलेक्शन हुआ तुम्हारे यहां से। आपको पता है ये कह नहीं सकते, यूपी ट्रिपल एस सी चाहे लेखपाल हो, चाहे यूपी ट्रिपल एस सी के नाम पर हो, और चाहे हम लोग ग्राम विकास अधिकारी, ग्राम पंचायत अधिकारी, सबसे ज्यादा सिलेक्शन देने वाला संस्थान SSG GURUKUL है। और इस बार फिर से फॉरेस्ट गार्ड में हम लोग झंडे गाड़े हैं। अब उनकी फोटोएं आपके पास आएंगी विद रोल नंबर, मिला लीजिएगा, पूछ लीजिएगा, समझ लीजिएगा, है ना। और इस बार तो syllabus चेंज कर दिया है, इस बार तो सबकी क्षमता भी नहीं है कि फॉरेस्ट गार्ड पढ़ाया जाए, क्योंकि हम ही ने आपको वन दरोगा पढ़ाया था, तो वन दरोगा वाला syllabus ही यहां पर जारी कर दिया गया है, है ना। फॉरेस्ट गार्ड में तो syllabus चेंज हुआ है। syllabus क्या हुआ मैं आपको बताता हूं, उसके पहले cut-off देख लीजिए बच्चों, है ना, पैंसठ नंबर से नीचे ही है, साठ नंबर इसकी cut-off गई है, है ना। आप लोगों ने कहा था ना सर मोटा मोटा बता दीजिए, तो मोटा मोटा हमने आपको पैंसठ बताया था, पांच ज्यादा, ठीक है ना। तो साठ नंबर cut-off गई है, क्योंकि भाई अब ये ना कहना कि सर आप तो गलत हो गए, भाई सब दुनिया में सब गलत हो जाएंगे। कभी चालीस गुना बुला रहा है, कभी पंद्रह गुना बुला रहा है, कभी अट्ठारह गुना बुला रहा है, कभी तैंतीस गुना बुला रहा है, है ना। तो सिर्फ आयोग ही इस समय जीत रहा है। आयोग कह रहा है जब जब तुम बदलोगे मैं तुमसे ज्यादा बदल जाऊंगा, तुम डाल डाल खेलोगे हम पात पात खेलेंगे, वही वाली हाल है। तो यूआर कैटेगरी की सात दशमलव पांच चार है, एससी की सत्तावन दशमलव नौ छह है, एसटी की आपकी, है ना, सॉरी हाँ एसटी की आपकी अट्ठावन दशमलव सात दो है, ओबीसी की सात दशमलव पांच चार, ईडब्ल्यूएस की सात दशमलव पांच चार, इसका मेन का cut-off यहां पर जारी किया गया है।
फिर इसके बाद यहां पर देख लीजिए ये वाला कट ऑफ, तो आप देख पाएंगे जो दिव्यांगजन है उनका, सॉरी जो दिव्यांगजन है उनका कोई पद चिन्हित नहीं है। फिर इसके जो भूतपूर्व सैनिक है उनका 43.01 है और इसके बाद जो आपका स्वतंत्रता संग्राम सेनानी के लिए आश्रित थे उनका 49.73 यहां पर कट ऑफ निकाला गया है। चलिए बात कर लेते हैं, जैसे कि आप देखो हम लोगों ने यहां पर तीन महीने पहले बैच भी स्टार्ट कर दिया था और मैंने यूट्यूब पे पढ़ाना भी स्टार्ट कर दिया था। मैंने जब पढ़ाना स्टार्ट किया तो विद्यार्थी नहीं आते, देखो एक हजार लोगों ने देखा क्योंकि इंटरेस्ट ही नहीं था, इंटरेस्ट ही नहीं था। लेकिन अब उनतीस हजार जो लोग पास हुए हैं अब वो कहीं ना कहीं SSG GURUKUL पर डिपेंड होंगे और हम लोग इसकी CLASSES दो दिन में प्लानिंग के साथ स्टार्ट करते हैं, है ना, प्लानिंग कर लेते हैं और फॉरेस्ट्री का जो नया syllabus है उसके अकॉर्डिंग आपको पढ़ाना हम शुरू करते हैं। क्या यहां तक आपको बात समझ में आई? चलिए इसका syllabus देख लेते हैं, syllabus क्या है, है ना, पढ़िए उन्हीं से, है ना, जो आपको पढ़ाए खुशी से और कहे ना किसी से, सिलेक्शन करवा दे जल्दी जल्दी। तो यहां पर हम लोग बात करते हैं syllabus पर। यदि syllabus की बात की जाए तो हाँ, तो चौदह मई को syllabus जारी किया गया था बच्चों, चौदह मई को यहाँ पे syllabus जारी किया गया था, सात सौ नौ पदों पर जो वैकेंसी आई थी। इसका syllabus बदल दिया गया। आपको पता है यूपी ट्रिपल एससी में दो चीजें कॉमन है, एक है आपका कंप्यूटर और एक है आपका यूपीजी के, ये कॉमन है, है ना। फिर इसके बाद कुछ जो चेंज किया गया है वो आपका फॉरेस्ट्री वाला पार्ट है और जीव विज्ञान वाला पार्ट है। आप यहां पर देखेंगे निगेटिव मार्किंग सौ क्वेश्चन सौ मार्क्स के आएंगे, है ना, और पॉइंट टू फाइव की निगेटिव मार्किंग होती है, अर्थात वन फोर्थ की क्या होती है, निगेटिव मार्किंग होती है। अब यहां पर आप देखिए, आ, ये कह रहा है विषयगत ज्ञान होना चाहिए। विषयगत ज्ञान का मतलब है फॉरेस्ट्री, आप फॉरेस्ट गार्ड बनने जा रहे हैं तो फॉरेस्ट्री का आपको ज्ञान होना चाहिए। पचास क्वेश्चन उससे आएंगे पचास मार्क्स के। फिर प्रारंभिक गणित और जीव विज्ञान के कुछ क्वेश्चन आएंगे हल्के फुल्के, जो टॉपिक दिए हैं नीचे विस्तार से टॉपिक दिए हैं, पंद्रह क्वेश्चन पंद्रह मार्क्स के आएंगे। फिर कंप्यूटर पंद्रह क्वेश्चन पंद्रह मार्क्स और यूपी स्पेशल बीस क्वेश्चन बीस मार्क्स। ये सब में कॉमन है यूपी और कंप्यूटर की पैंतीस नंबर का यूपी और कंप्यूटर आएगा ही आएगा। इसके बाद बात करते हैं विषयगत ज्ञान की। सबसे पहले राष्ट्रीय उद्यान और पक्षी विहार, है ना, कौन सा कहां पर है, ये तो मैंने आपको याद कराने के तरीका बताया है कि आप अगर पांच बारह तेरह ट्रिक हैं उनको अगर आप पढ़ लेते हैं सारे राष्ट्रीय उद्यान याद हो जाएंगे। लेकिन इंपॉर्टेंट यह है कि इसमें यह पूछता है कौन सा राष्ट्रीय उद्यान किसके जानवर के लिए प्रसिद्ध है, है ना, तो ऐसे वाले क्वेश्चन आएंगे कुछ। पहला तितली अभ्यारण्य कौन सा है, तो कहेंगे बनेरघट्टा, कहां पर पड़ता है, कर्नाटक में, ऐसे क्वेश्चन है। फिर आरक्षित वन संरक्षित वन, वो बहुत बड़ा syllabus नहीं है। आप ये सोचे कि सर पचास नंबर में बहुत बड़ा syllabus हो, ए, है ना, आप देखेंगे कम से कम दो, दो से तीन CLASSES इसमें लगेंगी। बीस मिनट का चैप्टर है सिर्फ आरक्षित वन संरक्षित वन। तो अब कुछ लोग ये कहेंगे कि सर आप ये बताइए, ये इतने सारे जो चैप्टर हैं यहां पर जो पंद्रह चैप्टर दिए हैं, ये पंद्रह चैप्टर आप अगर पढ़ेंगे ना तो मैक्सिमम से मैक्सिमम बीस CLASSES लगेंगी, मैक्सिमम से मैक्सिमम बीस CLASSES लगेंगी, उससे ज्यादा नहीं लगेंगी। लेकिन विद्यार्थी को समझ में नहीं आता, विद्यार्थी कहता बीस क्लास में तुमने पंद्रह के पंद्रह चैप्टर पढ़ा दिए। बेटा आरक्षित वन क्या होता है, संरक्षित वन क्या होता है, नॉर्मल सी बात।
बात समझ आ रही है? किसमें पशु चराई अवैध है, किसमें टूटी फूटी लकड़ियों को ले जा सकते हैं, इसकी मान्यता किसमें है, ये सारी चीजें, है ना। तो मोटे मोटे जो टॉपिक होते हैं उनमें लग जाता है टाइम। जैसे आप देखेंगे पर्यावरण और पारिस्थितिकी, इस वाले चैप्टर में टाइम लग सकता है, इसी में सिर्फ सात आठ CLASSES नौ CLASSES जो लगती हैं वो लगती हैं, है ना। बाकी हाथी रिजर्व, टाइगर रिजर्व, कौन सा हाथी रिजर्व कहां पर है, कौन सा टाइगर रिजर्व कहां पर है, ये सारी चीजें, है ना। जलवायु परिवर्तन और जलवायु परिवर्तन संबंधित सम्मेलन, जलवायु संरक्षण मतलब उसके लिए जो सम्मेलन हुए हैं, है ना। आर्द्रता संरक्षण, वनीकरण, कृषि वानिकी, वन आपदा चुनौती रोकथाम, वन उपज, वन उपज मतलब कि कौन से पेड़ से हमें क्या प्राप्त होता है, है ना, कौन सा, कौन से पेड़ से हमें कौन सी औषधि प्राप्त होती है, ये वाला। मानव वन्य जीव संघर्ष, है ना, आ, उसके लिए गलियारा परियोजना बनाई जा रही है, बात समझ आ रही है? तो कौन कौन सी योजनाएं चल रही हैं जिससे वाइल्ड लाइफ को बचाया जा सकता है, कौन कौन सी योजनाएं हैं। फिर वन पर्यावरण, उसके लाभ, वन और वन्य जीव संरक्षण, है ना, अधिनियम याद करना है। भारतीय अर्थव्यवस्था में वनों का योगदान इकोनॉमी वाले चैप्टर में मिल जाएगा, है ना। फिर इसके बाद फॉरेस्ट इकोलॉजी वाला पार्ट, फिर कृषि प्रणाली और फसल चक्र, फसल चक्र आधा घंटा का टॉपिक है, है ना, फिर भी इसमें पूरी एक क्लास डेढ़ घंटे की लग सकती है। फिर आप देखेंगे तो मैं आपको पहले बता देता हूं, ठीक है ना। अब ऐसा जैसे इन्फोर्समेंट कांस्टेबल, इन्फोर्समेंट कांस्टेबल का मैक्सिमम मैक्सिमम CLASSES कितनी हो सकती थी, पच्चीस CLASSES. फिर भी मैंने कहा कि चलो भाई पच्चीस CLASSES हमने करवा दी, फिर भी मैं चार पांच CLASSES एक्स्ट्रा लूंगा वैल्यू एडेड मटेरियल की। वैसे ग्राम पंचायत अधिकारी, थोड़ा सा हिंट आने तो मैं आपको वैल्यू एडेड मटेरियल दूंगा ना, जो पढ़ाया वो पढ़ाया, उसके आगे मैं आपको आठ आठ दस दस CLASSES और दूंगा, है ना, वैल्यू एडेड मटेरियल की, जो सीधे जो उसमें नहीं पढ़ाया वो उसमें पढ़ाकर निकल जाएंगे। बात समझ आ रही है? और पढ़ाना आपको कोई ना कोई किताब से ही हो, चाहे तो आप कोई किताब खरीद लो, बहुत सारे प्रकाशन आती हैं, उनकी किताब खरीद लीजिए, आप भी पढ़िए। भाई आपको पता है कि सर पॉलिटी लक्ष्मीकांत से पढ़ ले काम हो जाएगा। जैसे अगर हम लोग मोटा मोटा बात करें किसी और सब्जेक्ट की, तो पॉलिटी लक्ष्मीकांत से पढ़ लें, सर ज्योग्राफी पढ़ ले, परीक्षा वाणी पढ़ लें, ये पढ़ ले, वो पढ़ ले। भाई पढ़ोगे तुम किताब से ही। अगर आप पहले से होशियार हैं तो आप किताब लेकर खुद भी पढ़ लीजिए, सेल्फ स्टडी कर लीजिए, बहुत बढ़िया है। वो विद्यार्थी जो बहुत कमजोर है, जो जो उनका सेल्फ स्टडी में मन नहीं लगता, जिनको लगता है पढ़ाई में मन ही नहीं लग रहा है, इंटरेस्ट नहीं आता, वो लगता है कि सर पढ़ा दे, मैं सुन लूं, याद कर लूं, नोट्स मिल जाए, कॉपी में छाप लूं और फिर प्रैक्टिस सेट मिल जाए, कर लूं और पेपर दे आऊं, उनके लिए होता है हमारा कोर्स। अगर आप सेल्फ स्टडी, अगर आप बहुत होशियार हैं और आपको लगता है कि हमें किसी टीचर की जरूरत नहीं, आप मैं ही अहम ब्रह्मास्मि, तो बढ़िया बात है। अब तुम इतने होशियार हो गए हो, अब तुम बढ़िया से तीन चार किताबें लाओ और उसके बढ़िया बढ़िया से नोट्स बनाओ, खुद ही पढ़ो, कोई दिक्कत नहीं। उनके लिए है जो विद्यार्थी कमजोर है, जिनको समझ में नहीं आ रहा पर्यावरण कहां से शुरू करें, उनके लिए टीचर होता है। लेकिन आप, आप खुद एक खुद ही टीचर बन गए, आप खुद ही किसी को समझा सकते हैं, एक गाइडर बन चुके हैं, है ना, तो उनके लिए हमारा बैच नहीं, ठीक है ना। हाँ, तो सेल्फ स्टडी करना है करिए, कोई दिक्कत नहीं मेरे भाई, मुझे तो प्रोत्साहित करता हूं आप, बढ़िया बात है, है ना। चलिए फिर आगे बढ़ते हैं, परसेंटेज की बात करें, है ना, परसेंटेज, क्योंकि बहुत सारे विद्यार्थी ज्ञान देने आते हैं, बहुत सारे विद्यार्थी ज्ञान देते हैं, अरे यार खुद पढ़ लो भाई, मैं तो खुद कह रहा हूं खुद पढ़ो, कोई दिक्कत नहीं है, मैं कहां मना कर रहा हूं, मैं तो तुमको बुलाया भी नहीं हूं कि आओ मैंने वीडियो डाला है आके देख लो और चार बुराई कर लो।
आपने खुद ही हमारा सब्सक्राइब कर रखा है और खुद ही सोच रहे हैं कि भाई है ना सर ने कुछ बताया होगा, देख लेते हैं, लेकिन देखने के बाद चार बुराई कर कर दे तो अच्छा नहीं ना कि हम ही को देखकर हमारी बातें सुनकर और फिर हमारी बारी बुराई कर दें, है कि नहीं, अच्छा नहीं लगता है। तो वापस आते हैं, तो भाई आप अध्यापक, आप, आप विद्यार्थी हैं, आपका कर्तव्य है अच्छे से पढ़ना। मैं अध्यापक हूं, मेरा काम है अच्छे से पढ़ाना। मैं बैच नहीं लाऊंगा, मैं तुम्हारे लिए नहीं लाया हूं। जो भी विद्यार्थी बैच चाहता है हमसे, हम उसके लिए लाए, है कि नहीं। गणित की बात की जाए, ठीक है, परसेंटेज, प्रॉफिट लॉस, एसआई, औसत, वास्तविक संख्याएं, एलसीएम, एचसीएफ, माध्य, माध्यिका, बहुलक, ज्योमेट्री, है ना, ये सब आता है। फिर इसके बाद जीव विज्ञान की बात की जाए तो जीव विज्ञान तो मैंने आपको पूरा ही पढ़ा दिया है। तंत्रिका तंत्र, उत्सर्जन तंत्र, पोषण तंत्र, श्वसन तंत्र, है ना, ये सारा मैंने आपको पूरा ज्योग्राफी जो, जो जीव विज्ञान वाला चैप्टर है वो मैंने आपको पढ़ा दिया, है ना, उसी वाले बैच में। अब हम आपको क्या करेंगे कि आज सात तारीख है, एक काम करते हैं, चौदह अक्टूबर से बैच स्टार्ट करते हैं। चौदह तारीख से स्टार्ट करें कि अभी स्टार्ट करते हैं, है ना, आप कमेंट करके बताइएगा। जो पुराना बैच है उसी को हम लोग पढ़ाएंगे आगे, उसी को आगे करेंगे, ठीक है ना। हाँ, तो जो विद्यार्थी हमारा बैच लेगा चार सौ निन्यानवे रुपए का, वो बैच लेते ही उसको वो जीव विज्ञान की सारी वीडियो मिल जाएंगी, है ना, और उसके साथ नोट्स भी मिल जाएंगे, है ना, इसके साथ उसको प्रैक्टिस सीट भी मिल जाएगी जिसको डाउनलोड करके वो प्रिंट करा सकता है। और प्रीवियस पेपर का कोई मतलब नहीं है, क्योंकि पहले जो प्रीवियस क्वेश्चन हुए थे, पहला जो पेपर हुआ था उसमें हिंदी हिंदी आई थी, उसका कोई मतलब नहीं है। इस बार तो syllabus चेंज हो चुका है, तो प्रीवियस ईयर का कोई तात्पर्य नहीं है। समझ गए भैया? हाँ, चलिए, फिर भी मैं आपको कुछ प्रैक्टिस शीट दूंगा, उसको आप करिएगा, ठीक है ना। हाँ, बहुत सारी किताबों से उठाकर हम लोग कलेक्ट करेंगे, फिर आपको देंगे, है ना। चाहे कोई भी पब्लिकेशन हो, यूथ का हो, किरण का हो, कोई भी पब्लिकेशन हो, होगी किताब ही, हम भी किताब से पढ़ेंगे, तुम भी किताब से पढ़ोगे, है ना। चलो ठीक है, तो नॉर्मल सा। फिर ये आपका यूपीजी के जो सब में कॉमन रहता है, और ये आपका कंप्यूटर, बाकी जीव विज्ञान, गणित और फॉरेस्ट्री, बस इसी का रोल है। यानी कि पैंतीस, यानी कि पैंसठ नंबर को पढ़ना है आपको, बाकी पैंतीस नंबर तो आपके सब में कॉमन होता है, ठीक है ना। तो जरूर ज्वाइन कीजिए बच्चों, जो भी विद्यार्थी परेशान है, जो भी विद्यार्थी लगता है कि नहीं सर हमें पढ़ना है, हमें आपसे ही पढ़ना है, वो तुरंत ही ज्वाइन कर सकता है बैच। और विश्वास मानिए, बिल्कुल दिल लगा के पढ़ाया जाएगा, टेंशन वाली बात नहीं है, है ना। डेली बेसिस पे इसकी डेढ़ घंटे की क्लास चलेगी, सिर्फ मैं पढ़ाऊंगा, इसमें और कोई टीचर नहीं पढ़ाएगा, है ना, कोई भी टीचर नहीं पढ़ाएगा, बस मैथ अमित सर आपको पढ़ाएंगे, बिल्कुल बेसिक से जो जो चैप्टर है, बाकी सारा सब्जेक्ट मैं आपको पढ़ाने वाला हूं। अच्छा, बहुत सारे विद्यार्थी कहते हैं सर मैं कोई और एग्जाम की तैयारी कर रहा हूं यूपी ट्रिपल एस सी की, जो आप पढ़ाते नहीं, जैसे टेक्निकल वाला पार्ट है, एजीटीए वाला पार्ट है, जो मैंने नहीं स्टार्ट किया, है ना। तो विद्यार्थी कहते हैं सर स्टार्ट कीजिए, लेकिन नहीं स्टार्ट कर रहा हूं क्योंकि मैं जानता हूं कि मुझे फिर वो पढ़ना पड़ेगा, बेसिक बहुत गंभीरता से पढ़ना पड़ेगा। तो भाई जो मुझे पढ़ के पढ़ाना है उसमें टाइम जिसमें बर्बाद होगा, मैं क्यों, मुझे जिसमें कॉन्फिडेंस होगा मैं वही पढ़ा सकता हूं। मुझे पता है मैंने वन दरोगा पढ़ाया था बेस्ट तरीके से, उसी प्रकार से फॉरेस्ट गार्ड बढ़िया से पढ़ा पाऊंगा, इसलिए मैं बैच लाया। मैं जानता हूं मंडी परिषद सचिव इकोनॉमी मैं बहुत अच्छी पढ़ा सकता हूं, इसलिए मैं इकोनॉमी उसमें आ रही है, इसलिए मैं बैच लाऊंगा।
भाई जो नहीं पढ़ाता वो मैं नहीं लाता। मैं कभी टेक्निकल वाला कोई बैच नहीं लाया, मैं कभी भी एजीटीए वाला बैच नहीं लाया, है ना। लेकिन एजीटीए वाले सीट हमने दी है कि बेटा ये पढ़ लेना, ये शीट है, ये प्रैक्टिस कर लेना, हो सकता है पेपर इससे आ जाए। बात समझ आ रही है? लेकिन जो मेरे से करते पड़ता है मैं करता हूं, ठीक है। तो 14 अक्टूबर से इस बैच को फिर से हम लोग पढ़ना शुरू करते हैं। 14 अक्टूबर से हम लोग इसको फिर से पढ़ना शुरू करते हैं। तो 14 अक्टूबर तक अगर आप ये बैच ले लेते हैं तो इस बैच की फीस हमने चार सौ निन्यानवे रुपए कर दी। अभी से, अभी से ज्वाइन कर लीजिए और जो पुरानी CLASSES हैं जीव विज्ञान की, उसको आप रिवीजन करिए। तब तक फिर हम लोग फॉरेस्ट्री की क्लास स्टार्ट करेंगे, ठीक है। थैंक यू वेरी मच, जय हिंद।